Pappu Yadav उनके खिलाफ बहुत दिनों तक रहे, उनको बाहर कर दिए। उसी पार्टी के सांसद थे नौ में, और उनको बाहर का रास्ता दिखा दिए। और फिर से जो है से Pappu Yadav आज चाकरी में लगे हुए हैं। जबरदस्ती मान न मान मैं तेरा मेहमान, अरे आमंत्रण तो सबको ऐसे भी दे दिया जाता है, लेकिन वो तारीफदारी में लगे हुए हैं। जहाँ तक चिराग की बात कर रहे हैं, चिराग पासवान को आमंत्रण मिला होगा तो वो गए होंगे, ये अगर गए हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन वहाँ से निकलने के बाद चिराग पासवान ने कहा कि हमारा तो नीतिगत विरोध है और वो विरोध चलता रहेगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ शिवम। इन दिनों बिहार में इफ्तार पार्टी का आयोजन लगातार हो रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि कल भी राबड़ी देवी के आवास पर इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया था, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ बिहार सरकार के तमाम मंत्री चिराग पासवान, जाप सुप्रीमो Pappu Yadav भी पहुंचे थे। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए BJP के प्रवक्ता Prem Ranjan Patel हैं, मुझसे बात करेंगे। कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तो शामिल हुए ही, साथ ही साथ चिराग पासवान और Pappu Yadav भी कल पहुंचे थे इफ्तार पार्टी में।
देखिए, सबसे पहले तो इफ्तार होना नहीं चाहिए था। अभी का जो समय है, बिहार के अंदर में दंगा हुआ भयानक तौर पे, सांप्रदायिक हिंसा सासाराम और बिहार शरीफ में लोगों के घर जलाए गए, दुकान जलाए गए, हत्या भी हुई एक व्यक्ति का, बिहार शरीफ में गोली मार कर करके हत्या कर दी गई। तो ये इफ्तार का समय नहीं था, ये तो दुख का समय था। जो लोग हताहत हुए या जिनका परिवार उजड़ा, घर उजड़ा, जिनका व्यापार रोजगार उजड़ा है, तो उन लोगों के दुखों में शामिल होने का, और ये इफ्तार के माध्यम से लोग जश्न मना रहे हैं, तो ये जश्न का समय नहीं था। मुझे लगता है कि उनके दुखों की मरहम पट्टी लगाने की आवश्यकता थी, जा कर करके उनका हाल चाल जानने का था, ना कि जो है से प्रतिदिन कहीं ना कहीं किसी न किसी स्थान पर इफ्तार का आयोजन और जा कर करके वहाँ लोग जो है से इफ्तार के माध्यम से जो है से तरह तरह का पकवान, तरह तरह का व्यंजन का जो है से लोग आनंद उठा रहे हैं। जहाँ तक आप बात कर रहे हैं तो ये लोग जो है से करते रहते हैं इफ्तार का। अब उसमें इफ्तार कभी मुख्यमंत्री करते हैं, कभी राबड़ी करती हैं, कभी अन्य जगहों पर होता है, तो सब लोग जाते हैं। जिन लोगों को आमंत्रण मिलता है वो लोग जाते रहे हैं। मुझे लगता है कि Pappu Yadav तो आज राग अलाप रहे हैं। कभी Pappu Yadav जो राजद के साथ थे और उन्होंने कहा था कि लालू जी का उत्तराधिकारी मैं ही हूँगा, लेकिन लालू जी ने कहा कि मेरा उत्तराधिकारी यादव में भी कोई दूसरा नहीं हो सकता है, मेरे परिवार का होगा, बेटा बेटी ही हो सकता है, उससे बाहर वो निकल ही नहीं सकते हैं। तो Pappu Yadav उनके खिलाफ बहुत दिनों तक रहे, उनको बाहर कर दिए। उसी पार्टी के सांसद थे नौ में, और उनको बाहर का रास्ता दिखा दिए और फिर से जो है से Pappu Yadav आज चाकरी में लगे हुए हैं। जबरदस्ती मान न मान मैं तेरा मेहमान, अरे आमंत्रण तो सबको ऐसे भी दे दिया जाता है, लेकिन वो तारीफदारी में लगे हुए हैं। लालू यादव की, राबड़ी देवी की, अब तेजस्वी और तेज प्रताप की और मीसा भारती की तारीफदारी में। तो Pappu Yadav का यही हश्र होने वाला था, यही स्थिति आने वाला था कि एक तरफ सपना बिहार का नेता बनने का देखते थे और दूसरी तरफ Pappu Yadav जाके साष्टांग, अब लालू राबड़ी नहीं तेजस्वी के आगे होना पड़ रहा है। तो ये स्थिति उनकी आ गई है। जहाँ तक चिराग की बात कर रहे हैं, चिराग पासवान को आमंत्रण मिला होगा तो वो गए होंगे, ये अगर गए हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन वहाँ से निकलने के बाद चिराग पासवान ने कहा कि हमारा तो नीतिगत विरोध है और वो विरोध चलता रहेगा। बिहार के विकास के लिए, बिहार की स्थितियों को कैसे आगे तक हम बढ़ा सके, कैसे बिहारी लोगों को सम्मान मिल सके, उसके लिए हमारा जो विरोध है वो विरोध लगातार जो है से चलता रहेगा।
पर चिराग पासवान को तो अब महागठबंधन के तरफ से ऑफर भी मिल गया। जेडीयू के वरिष्ठ नेता केसी त्यागी कर रहे हैं कि अगर चिराग पासवान महागठबंधन में आना चाहते हैं तो स्वागत है।
ये आमंत्रण तो वो लोग देते रहते हैं, उनके पास पता है कि जनता के बीच में जनाधार महागठबंधन का नहीं है, तो लोगों को आमंत्रित करते रहते हैं। वो तो एनडीए को भी जो है से पूरा आमंत्रित कर ले, इसमें कोई हर्ज नहीं है। इसलिए कि उनको पता है कि सारा कुछ बिहार की जनता का विश्वास एनडीए के साथ ही है, मोदी के प्रति लोगों का विश्वास है। उसको तोड़ने के लिए, कमजोर करने के लिए कोशिश तो लगातार करते रहे हैं, लेकिन कभी सफल नहीं हुए हैं। कोई आए जाए किसी दल से, उससे कोई मतलब नहीं है। जनता स्थिर है, जनता साथ खड़ी है और मोदी के साथ है। मोदी का कोई बाल बाका नहीं कर सकता है, कोई रहे न रहे, मैं तो कहूँगा कि जनता साथ रहेगी, उसी का आगे जो है से साथ होना है।
पर तेजस्वी यादव हों या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, तमाम नेता महागठबंधन के कह रहे हैं कि BJP का तो खाता भी नहीं खुलेगा 2024 लोकसभा चुनाव में, और आप लोग नो, आप लोगों ने भी तैयारियां अभी से ही शुरू कर दी है।
देखिए, ये लोग हर समय बोलते रहे हैं, कोई नई बात थोड़े ही है, लगातार कहते रहे हैं। चौदह में भी इन्होंने कहा कि कैसे या कौन सी स्थिति में सरकार बनेगी। नीतीश कुमार जी चौदह में भी छोड़ कर करके तेरह में ही चले गए थे, चौदह चुनाव से पहले, और उस समय भी बिहार के अंदर में बगैर नीतीश कुमार के हम इकतीस सीटों पर जीते। हम दो सौ तिरासी सीटों पर पूरे देश के अंदर में हम जीत कर करके आए। लोग बहुमत का नहीं करते थे कि कहाँ से आएगा, कैसे बहुमत जुटाएंगे, संभव ही नहीं है। और उस समय हमको सत्रह करोड़ वोट पूरे देश के अंदर में मिला था। दूसरा, जब उन्नीस का चुनाव आया तो लोगों ने कहा कि इस बार तो नहीं, पिछली बार मोदी को नहीं देखा था इसलिए एक बार देख लिया, अब दोबारा नहीं आने वाला है।
लेकिन हमने कहा था कि मोदी का कोई विकल्प नहीं हो सकता है। मोदी जनता के, देश की जनता की इच्छा आकांक्षा के प्रतीक बन चुके हैं। जितना उन्होंने देश के विकास किया है, उस विकास के देश की जनता कायल हो चुकी है। और 17 करोड़ अगर 14 में वोट आया था तो 22 करोड़ लोगों को हम 19 तक में ला, किसी न किसी प्रकार से लोगों को लाभ पहुंचाने का काम किए थे। तो हमारा ये 22 करोड़ तो पक्का वोट है। और इस बात को आप ये देख लीजिए कि 22 करोड़ का हम लोगों का लक्ष्य, आ वोट 19 में 23 करोड़ हमको आया, यानी कि लोगों का साथ समर्थन 303 सीटें भारतीय जनता पार्टी को और तीन सौ तिरपन सीटें एनडीए गठबंधन को प्राप्त हुआ। इस बार भी मैं कह रहा हूं कि जितना 10 वर्षों के अंदर में देश में काम हुआ है, देश का विकास हुआ है, प्रगति हुआ है और दुनिया के स्तर पर भारत का परचम लहरा रहा है, जो विश्व गुरु का सपना था, सर्वोच्च शिखर पर इस देश को ले जाने का था, जो परम वैभव पर ले जाने का था, उन्नति के सर्वोच्च शिखर पर सर्वगुण संपन्न सर्वशक्तिमान बनाने का, वो सब सपना आज मोदी के नेतृत्व में साकार हो रहा है। और इतना ही नहीं, हम साथ साथ देश की जनता का सेवा भी कर रहे हैं। 42 करोड़ लोगों का हमने किसी न किसी रूप में सरकार की योजनाओं का लाभ पहुंचाने का काम किया है। तो 22 करोड़ हम लोगों को लाभ पहुंचाए थे तो 23 करोड़ वोट आया, और 42 करोड़ लोगों को लाभ पहुंचाए हैं तो आप जान लीजिए कि उससे अधिक कहीं इस बार हमको वोट आएगा। पिछले चुनाव में 303 सीटें भाजपा की थी, इस बार 350 से पार होगा। हम एनडीए के साथ मिलकर करके 400 से ऊपर सीटों पर प्राप्त करेंगे और मोदी पूरी बहुमत के साथ, पूरी मजबूती के साथ फिर से देश के प्रधानमंत्री बनेंगे।
तो चलिए, हमारे साथ BJP के प्रवक्ता Prem Ranjan Patel थे, जिन्होंने बड़ा दावा किया है और साफ तौर पे कहा है कि 2024 में जब लोकसभा का चुनाव होगा तो भारतीय जनता पार्टी साढ़े तीन सौ से ज़्यादा सीटें जो हैं वो हासिल करेगी। साथ ही साथ एनडीए गठबंधन 400 सीटें लाएंगी। अब देखने वाली बात होगी कि जिस तरह से दावा तो लगातार किया जा रहा है, पर जब परिणाम आते हैं तो वो किसके स्वरूप होता है। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।